ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं कुम्भ राशी वालू अब आप मजाक समझने की गलती बिल्कुल भी मत करना क्योंकि अब भगवान शनिदेफ के अशिरवास से आपको 17 जून से 26 जून यानि कि इन पूरे 10 दिनों में बड़ा लाब मिलने वाला है यूँ कहें कि इन 10 दिनों में आपके पास अब गाड़ी भी होगी बंगला भी होगा और आपकी सभी मनुकामने पूरी भी होगी इतना अच्छा समय है भगवान शनिदेफ के अशिरवास से अनेक उप्रिकार के लाब दनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है भगवान सनिदेफ के अशिरवास से आपको 17 जून से 26 जून यानि कि इन पूरे 10 दिनों में तो दोस्तो कौन-कौन शी बड़ी खुसकवरिया हैं किस प्रकार मिलेंगी शंपोन 16 राशिफाल 17 जून से 26 जून तक का इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं बहुत महत्पपून वीडियो हैं शुरू से इन तक वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप कियों बिना काटे हुए तब ही आपको इस वीडियो का पूरा लाब मिलेगा या दोस्तों वीडियो को अगे शुरू करें सबसे पहले आप से रेक्वेस्ट करते हैं भगवान शनीदेव के सच्चे वक्त वीडियो को लाइक करें और सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैय शनीदेव अवश्य लिखें जिससे भगवान शनीदेव का अशिरवाद आपको शीलिप राप्त हो सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान शनीदेव का अशिरवाद से आपकी राशिवालों के लिए 17 जून से 22 जून यानि किन पूरे 10 दिनों का यह महत्पपून समय दोस्तों यह समय ग्रह इस्तिती आपको यह संकेत दे रही है कि अपनी वित्ते योजनाओं सम्मंदी कारों पर अधिक ध्यान केंदित रखें आपको महत्पपून उपलब्दी हासिल होगी बुजुरुगों का अशिरवाद वे इसने पाकर आप और अधिक प्रगर्ती पर आगे बढ़ेंगे दोस्तो साति सात यह समय आपके लिए लाबकारी है अपने सपने वे कलपनाएं शाकार करने का यह उत्तम समय है अपनी छमता पर विश्वास रखें बहुत सी परिसानियों का अब हल मिलेगा रिष्टेदारों से संबंदित किसी विवाद के सुलजने से रिष्टों में दोबारा मधूरत आएगी दोस्तो साति सात परिवार के साथ शुक सुविदा संबंदी वस्तों की खरीदारी में खुशनुमा समय व्यतीत होगा किसी रिष्टेदार के यहां धार्मिक उत्सब में दाने का भी प्रोग्राम बनेगा कहीं फसाओवा पैसा मिलने से आर्थिक इस्तिती और अधिक बहतर होगी साति सात शामाजिक गति विदियों में आपका सहोग आपको पहचान और मान सम्मान प्रदान कर रहा है आपकी प्रतिभा तथा छमताएं लोगों के सामने उजागर होंगी घर के नवीनी करण संबंदी योजनाय भी बनेंगी और इनके लिए वास्तु के नियमों का प्रियोग करना और अधिक उत्तम रहेगा दोस्तों साते साथ यह समय किसी भी कारे को करने से पहले घर के अनुववी व्यक्तियों की सला आप अवश्च चलें सोच समझ कर लिया गया नर्णे आगे चल कर आपको लाब देगा संतान की तरब से भी कोई सुब समचार मिलने से घर में उत्सव भरा माहोल रहेगा मन मुताबिक समय व्यतित करने से आप फ्रैस और तनाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उर्जा का संचार आप महसूस करेंगे दोस्तों साथिसाथ किसी एप्रिय व्यक्ति के घर में आगमन से वातावरन कुछ नकारातमक भी हो सकता है इस तनाव का असर आपकी का रिच्छमता पर भी पड़ेगा घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलाँ वे सयोग आप अवश चले दोस्तों साथिसाथ अनावशक यात्राओं को आप इस्तकित रखें लोगों के साथ वहवार करते समय सावधान रहें गलत फहमी की वज़े से संबंदों में खटास आ सकती है बच्चे की किसी नकारातमक गतिविदी की वज़े से चिंता रह सकती है परंतु सांतिपूर्ण तरीके से समस्या का समाधान भी निकलेगा दोस्तों साथिसाथ किसी प्रकार की निवेश संबंदी गतिविदियों को आप इस्तगित रखें अन्यथा नुकसान जैसी इस्तिती आ सकती है विद्धार्ती अपनी पढ़ाय के प्रती ज़्यादा फोकस रखें साथिसाथ पडोसियों के साथ संबंद खराब ना होने दें ध्यान रखें कि जरासी गलत फैमी की वज़े से नजदी की मित्रों या भायों के साथ संबंद भी खराब हो सकते हैं तनाव को अपने उपर आप हावी ना होने दें इसका असर आपकी कहरेच्छमता पर भी पड़ेगा सांतेपूर्ण तरीके से समस्या का हल निकाले किसी अंजान व्यक्ति पर अधिक विश्वास करना आपके लिए नुकसान दे हो सकता है फाल्तू के कारों में भी खर्चों की अधिकता रहेगी साथ साथ यह समय किसी भी प्रकार का महत्पपूर्ण आप निर्ने लेने से बचें आप किसी दुविदा में भी बुरी तरह से फस सकते हैं जिसका असर परीबार पर भी पड़ सकता है बहतर होगा कि बाहरी लोगों के साथ किसी तरह का भी आप संपर्क कम ही रखें आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ के करें तो यह समय घर के वातावरण को उचित बनाए रखने में जीवन साती का महत्पपूर्ण योगदान रहेगा तथा किसी मित्र के मिलने से पुरानी यादें ताजा होंगी परिवारिक वातावरण उत्तम बना रहेगा काफी समय बाद रिष्टेदारों से मेल मिलाप खुसी प्रदान करेगी साती सात पती पतनी के संबंदों में भी कुछ खटी मेटी नोक जोक रह सकती है इसके बाद आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी दोस्तो विवाहित जीवन में मदुर्थ अभनी रहेगी किसी भी महत्पपूर्ण निर्ने में जीवन साती की सला आपके लिए लाबदायक साबित होगी प्रेम संबंदों में नजदी की आएंगी साती सात परिवारिक वातावरन सहयोगा अत्मक तता खुस नुमा रहेगा प्रेम जीवन के द्रिश्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा इस समय का आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तो बात अगर आपके विवसाय और केरियर की करें तो यह समय नौकरी और विवसाय में शकारतमक पैरणाम आपको प्राप्थ होंगे युवा वर्ग को नौकरी से संबंदित बहीजी गई फाइल का शकारतमक रिजल्ट प्राप्थ होगा नौकरी पेशा व्यक्तियों को कार्य की अधिक्ता की वज़े से घर पर भी ओफिस का कुछ काम करना पड़ सकता है कार्य छित्र में वर्तमान गती विद्यों पर अपना ध्यान केंदरित रखें क्योंकि इस समय कोई नया काम या योजना कामियाव नहीं रहेगी मेहनत जादा और कम परणाम जैसी इस्तिती बनी हुई है कार्य इस्थल पर किसी से बिना बात वाद विवाद भी हो सकता है दोस्तों साथे साथ यह समय यर्स सटा आदी जैसे कार्यों में निवेस आप ना करें तथा गैर कानूनी कार्यों में हात ना डालें किसी प्रकार की इंक्वारी होनी की भी आसंका बन रही है नौकरी में बहुस वे अधिकारी के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर तनाव हो सकता है इसलिए आप साबधन भी रहें कारेचित्र में शहयोगी तता कर्मचारियों के साथ दोस्ताना वहवार रखें इससे वे लोग पूरी एनरजी से काम के प्रती अपना ध्यान दे पाएंगे संगीत, शहित्य और कला संबंदिक कारों में आपको सपलता मिलेगी सिर्फ आपको अनुशासित तथा आत्म नियंतरित रहने की जरूत है कार्य इस्थल तथा विवसाइक इस्थल पर आपकी उपस्तिती अनिवार रहे है क्योंकि आपकी लापरवाही से कर्मचारी भी काम पर ध्यान नहीं देंगे निवेस संबंदी किसी भी प्रकार की योजनाओं को क्रिया निवेंत करने से पहले सबी पहलूँ पर विचार विमर्स आप जरूर करें साथ साथ कामकाज में बहुत अधिक वेस्त ता रहेगी आप कुछ ठोस तथा महत्पपोन निर्ने भी लेंगे और उन्हें पूरा करने में आप सफल भी रहेंगे जिससे आपको काफे खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय रक्त संबंदी कोई समस्या हो सकती है आप लापरवाही ना बरतें और अपनी जाँच अवश्य कराएं खास तोर पर महिलाएं अपने स्वास्थ के प्रती अधिक जाग रुक रहें क्योंकि किसी प्रकार के इन्फेक्शन की भी आसंका लग रही है गैस वे पेट दर्द संबंदी सिकायत रह सकती है खान पान पर नियंत अड़ रखें आयरुविदिक चीजों का अधिक से अधिक इस्तिमाल करें साथ साथ एक कारण ही तनाव की इस्तिती रह सकती है जिसका असर आपकी कार्य छमता पर भी पड़ेगा मेडिटेशन में कुछ समय आप व्यतित करें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा